नमस्कार, रिलेशन, रिस्ता, व्यवार, बहुत से लोग क्या करते हैं, ब्लेम लगातार किसी के उपर, क्या उसकी वज़ा से मेरा रिस्ता तूट गया, उसकी वज़ा से हमारे दोनों के बीच में ब्रेक अप हो गया, उस व्यक्ति की वज़ा से हमारा व्यवार में दरार आ आपको क्या लगता है वो सही है जहां तक मैं अपनी बात करता हूं मैं अपनी सोच आपको बताता हूं वो सही नहीं है अगर जो व्यक्ति आपको यह कहता है कि तीसरे व्यक्ति की वज़े से मेरा रिष्टा टूट गया उस व्यक्ति से तो समझ लेना वो व्यक्ति आपको लिए फिर भी तोड़ रहा है ना मैं उसकी गलती मानूंगा अब आपको इसा क्यों अभी बताऊंगा इसा क्यों अगर आप दोनों का रिस्ता टूटा है ना अच्छा वेवार था अच्छा रिलेशन था और तूट गया है तो ध्यान रखना किसी तीसरे व्यक्ति से वजह से नहीं टूटा है यह आप दोनों के बीच में आपसी विश्वास और प्रेम की वजह से टूटा है क्या आपका रिस्ता इतना कमजोर है क्या आपका वेवार इतना कमजोर है कि तीसरे व्यक्ति के बहका में आकर आप अपना रिस्ता तोड़ रहे हो इसका मतलब तो आपका र सबसे बड़ी गलती है और आप सबसे बड़ी मुर्क हो कि तीसरे वर्क disclaimer आकर आप अपना रिस्ता तोड रहे हो अरे यार तीसरे वर्किन अगर आकर कान भर रहा है किया नहीं और उसने आप के लिए ऐसा कहा तो आप उसकी बातों में क्यों अगर वाकई में लेली में he said to you something तो उससे जाकर direct बात करिए कि क्या यार आप मेरे बारे में ऐसी बात कर रहे थे आप ऐसा कह रहे थे तो उसी वक्त दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा उसी वक्त तीसरे व्यक्ति की सच्चा ही सामने आ जाएगी अगर उस वक्ति ने नहीं का हो अगर आप रिलेशन तोड़ दोगे ना तो आपके रिलेशन में विश्वास और आपसे प्रेम की कमी है त्यान रखना ये दुनिया बहुत जेलिसी है ये दुनिया बहुत कप्ती है कोई दो लोग अच्छे विवार से रह रहे है कोई दो को नहीं खटकता है ये दुनिया नहीं चाहती कि आप अच्छे विवार से रहो आपकी किसी से बने उनके मन में यही कीड़ा दोड़ता रहता है कि कैसे इनका रिलेशन तोड़ाए कैसे इनका विवार तोड़ाए ये दुनिया बहुत कप्टी है तो ये दुनिया कप्टी आप तो अपना विश्वास आपको अपना प्रेम प्रगाध रखना किसी तीसरे व्यक्ति में आकर अपना विश्वास अपना प्रेम अपना रिलेशन मत तोड़ना क्योंकि यह तो दुनिया है साथ आपके पल पल आपके दिमाग में कान बरेगी आपके दिमाग में कच्रा ब वरना कि कोई भी कुछ भी के दे उसके लिए पर आप विश्वास ना करो एसा प्रेम और एसा विश्वास सामने वाले के उपर होना चाहिए वरना ते दुनिया कुछ भी कहेगी कहने दो आपका रिस्ता प्रगाड है आपका प्रेम हाई है तो दुनिया कुछ नहीं कर पाईगी तो द्यान रखना तो एक बात द्यान रखना रिस्ता कभी भी तीसरे व्यक्ति की वज़े से नहीं तूड़ता यह तो आपसी विश्वास की कमी और आप दोनों के प्रेम की कमी की वज़े से टूड़ता वरना तीसरे व्यक्ति की क्या उकात जो आपका रिष्टा तोड़ सके तो जब भी आप किसी से रिष्टा तोड़ोना तो सोच समझ कर तोड़ना कि क्या पता आप इस तीसरे व्यक्ति में आका रहा रिस्ता तो नहीं तोड़ रहे हो वो आपके लिए बहुत बारी पड़ सकता है